इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
क्या चाहता है पाकिस्तान? Kya Pakistan अपना हाल गाजा पट्टी की तरह करवाना चाहता है? क्या वो चाहता है कि पाकिस्तान के हजारों लाखों लोग गेहूं में घुन की तरफ पिस जाएं? पाकिस्तान क्या ये चाहता है कि भारत की फौज पाकिस्तान में घुस जाए, भारत के टैंक उसकी सीमा को रौंदने लगे, भारत के तोप और फाइटर प्लेन्स उस पर बम गिराने लगे? क्या वो ये चाहता है कि उसका पूरा मुल्क तबाह और बर्बाद हो जाए? ऐसा बर्बाद जिसे अपने पैरों पर खड़ा होने में सदियां लग जाएंगी। Kya Pakistan यही चाहता है? क्योंकि अब लग रहा है कि वो ऐसा ही चाहता है। नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक, दर्द में हूं, तकलीफ में हूं, गुस्से में हूं। जम्मू में हुए आतंकी हमले ने एक बार फिर से साबित किया है कि ना तो पाकिस्तान और ना ही उसके पाले हुए सपोले और सांप ही सुधरने वाले। भारत ने ऐसे कई सांपों का फन अपने जूतों के तले कुचल दिया है। पाकिस्तान को भी कई बार ऐसे हमलों को लेकर सबक सिखाया है, लेकिन लगता है कि अब ऐसे सबक से बात बनने वाली नहीं है। अब पाकिस्तान को एक ऐसे सबक की जरूरत है, ऐसे तगड़े सबक की जरूरत है, पाकिस्तान को उसके पाले आतंकियों को ऐसा घाव देने की जरूरत है जिससे उन्हें समझ में आ जाए कि अब कश्मीर पर आतंक की स्ट्रैटेजी नहीं चलेगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यह हमला कैसे भारत के लिए चिंता की बात है और यह भी कि भारत की सुरक्षा एजेंसियों को भी जम्मू कश्मीर पर और ध्यान देने की जरूरत है। क्यों जरूरत है? क्या कसूर था इन लोगों का? हंसते खेलते ये सारे लोग अपनी धार्मिक यात्रा पर जा रहे थे। बच्चे थे, बूढ़े थे, महिलाएं भी थीं, और पल भर में खुशी और उत्साह मातम में बदल गया, चीख पुकार में बदल गया। इस आतंकी हमले से अब तक 10 लोगों की जान जा चुकी है, जबकि 33 लोग घायल हैं। मरने वालों में 2 साल का एक मासूम भी शामिल है। ये जो हमला था वो रियासी के रनसू में किया गया। बस में 41 लोग सवार थे। उनके अलावा बस ड्राइवर विजय कुमार दसानू और कंडक्टर अरुण कुमार भी थे। ये दोनों कटरा के ही रहने वाले थे, जबकि बाकी श्रद्धालु जो थे, कोई दिल्ली से था, कोई यूपी से था, कोई राजस्थान का रहने वाला था। ये सभी लोग रियासी के शिवखोड़ी गुफा मंदिर में दर्शन करने गए थे और वो बस से कटरा वापस लौट रहे थे। कटरा के रास्ते में ही उन पर यह हमला किया गया।
सीसीटीवी फुटेज में नजर आ रही है वही बस है जहां ये सीसीटीवी लगा हुआ है। उस मोड़ से ये बस 9 जून की शाम ठीक छह बजकर तीस सेकंड पर क्रॉस हुई और इसके कुछ ही देर बाद बस पर हमला हुआ। बताया जा रहा है कि आर्मी की ड्रेस पहने हमलावरों ने बस पर सामने से फायरिंग की। गोली ड्राइवर को लगी। इसके बाद बस बेकाबू होकर खाई में गिर गई। इसके बाद भी आतंकवादियों ने गोली चलानी बंद नहीं की। करीब आधे घंटे तक आतंकवादी रुक रुक कर गोलियां चलाते रहे। वारदात की खबर मिलते ही स्थानीय लोग मौके पर पहुंच गए। पुलिस को भी खबर दी गई। इसके बाद रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। घायलों को अस्पताल ले जाया गया।
मैंने अपने आँख से केवल एक लोग को देखा था जो ऑन रोड पे बीच रोड में खड़ा था और फायरिंग कर रहा था। आ, उसके बाद में दो मिनट के बाद में बस जो है खाई में गिर गई। गिरने के बाद भी काफ़ी टाइम तक फायरिंग हुआ। उसके बाद में रुक रुक के बीच बीच में फायरिंग होने लगा। और लगभग आधा घंटा तक एक घंटा तक फायरिंग हुआ। उसके बाद में कुछ लोग आए, उनकी सहायता से हम लोग बाहर निकल गए।
साथ ही इस पूरे इलाके में पुलिस और आर्मी ने सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया है। ड्रोन से भी आतंकियों की तलाश की जा रही है।
दस लोगों की जान इस हमले में चली गई। इस आतंकी हमले के पीछे भी पाकिस्तान का लिंक सामने आ रहा है। अभी तक की मिली जानकारी के मुताबिक इस हमले को पाकिस्तानी आतंकवादियों ने लश्कर तोयबा के एक विंग TRF के सपोर्ट से अंजाम दिया है।
TRF लश्कर तोयबा का ही एक विंग बताया जाता है। साल 2023 में भारत सरकार ने इसे आतंकवादी संगठन घोषित किया था। बताया जा रहा है कि इसी TRF ने रियासी में बस पर हमला किया। हालांकि इस बारे में अभी तक कोई ऑफिशियल जानकारी सामने नहीं आई है।
बस के ड्राइवर को आतंकवादियों ने निशाना बनाया, जिससे बस अनियंत्रित होकर के खाई में गिरी। शाम को ही रेस्क्यू ऑपरेशन में प्रशासन और सिक्योरिटी फोर्सेस के लोगों ने सबको रेस्क्यू किया था। जॉइंट ऑपरेशन पुलिस, सीआरपीएफ और आर्मी ने लॉन्च किया हुआ है। जो लोग भी इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको निश्चित रूप से दंड मिले, उसका प्रयास हो रहा है।
लेकिन ये बात भी तय है कि श्रद्धालुओं से भरी बस पर हमला कोई अचानक नहीं किया गया। ये सोची समझी साजिश है। उसकी वजह यह है, सीसीटीवी फुटेज में देखिए, इस फुटेज को गौर से देखिए। जब छह बजकर तीस सेकंड पर यह बस मोड़ से गुजर जाती है, उसके देर बाद एक काली जीप भी तेजी से उसी रास्ते पर जाती है। जांच एजेंसीज इस जीप के बारे में पता करने में जुटी हैं। अंदेशा जताया जा रहा है कि आतंकी इसी जीप में सवार थे और बस के पीछे लगे थे। मौका मिलने पर यह बस के आगे आ गए होंगे और बस पर हमला कर दिया होगा।
इस हमले की खबर मिलते ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत पक्ष विपक्ष के कई नेताओं ने ट्वीट कर अपना दुख जताया है, उस हमले की निंदा की है। वैसे तो हर आतंकी वारदात अपने आप में चिंता की बात है, लेकिन इस हमले ने सिक्योरिटी फोर्सेस की टेंशन बढ़ा दी है, क्योंकि ये जानबूझकर हिंदू श्रद्धालुओं के ऊपर अटैक किया गया है।
असल में अब तक ज्यादातर आतंकी हमले कश्मीर रीजन में हो रहे थे, लेकिन यह हमला जम्मू रीजन में किया गया है। यह आतंकवाद को जम्मू के इलाके में भी फैलाने की साजिश है।
जो लोग भी जिम्मेदार हैं उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। एक नापाक कोशिश हुई है कि जम्मू रीजन को भी किसी तरीके से टर्मॉइल में लाया जाए और मुझे लगता है कि ये एक नापाक कोशिश है जिसे हर हाल में विफल किया जाएगा।
इसके साथ इस हमले को जम्मू कश्मीर में आतंकवाद के दौर को फिर से शुरू करने की भी एक कोशिश बताया जा रहा है। खबर तो यह भी आ रही है कि पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर में करीब 70 से 80 पाक ट्रेंड आतंकी घुसपैठ करने के लिए घात लगाए बैठे हैं। यानी पाकिस्तान और उसके पाले हुए आतंकी कश्मीर में बड़ा खूनी खेल खेलने की फिराक में। मैं इसी वजह से कह रहा हूं, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं उनके साथ साथ खुफिया एजेंसियों को भी इस पूरे रीजन पर और ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। इस बात में कोई दो राय नहीं कि पिछले कुछ सालों में जम्मू कश्मीर में हालात पहले की तुलना में बेहतर हुए हैं। सड़कों पर होने वाली पत्थरबाजी बिल्कुल बंद हो चुकी है और आतंकी हमलों में भी अच्छी खासी कमी आई है। सुरक्षा बल लगातार आतंकी संगठनों के खिलाफ ऑपरेशन चलाकर उनके नेटवर्क को भी तोड़ रहे हैं। बावजूद इसके कई आतंकी वारदातों ने जम्मू कश्मीर की सुरक्षा पर सवाल भी उठाए हैं। 7 फरवरी को श्रीनगर में एक सिख को आतंकवादियों ने गोली मार दी। हमले में घायल उसके साथी की अगले दिन यानी 8 फरवरी को मौत हो गई थी। सिक्योरिटी फोर्सेज ने तुरंत एक्शन लेते हुए 13 फरवरी को इस हत्याकांड के मुख्य आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया था। 26 मार्च को पुंछ में सरकारी अस्पताल के पास एक लो इंटेंसिटी ब्लास्ट हुआ था। इसमें कोई हताहत तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ, अफरा तफरी जरूर मच गई थी। 8 अप्रैल को शोपियां में दिल्ली के एक ड्राइवर को गोली मार दी गई। 17 अप्रैल को अनंतनाग में बिहार के कामगार को निशाना बनाया गया। 22 अप्रैल को राजौरी में एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय की हत्या कर दी गई। 28 अप्रैल को उधमपुर में आतंकवादियों से मुठभेड़ में विलेज डिफेंस गार्ड की जान चली गई। 4 मई को पुंछ में एयरफोर्स के कॉन्वॉय पर हुए हमले में एक जवान वीरगति को प्राप्त हो गया। इनमें से ज्यादातर हमलों में शामिल आतंकियों को हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज ने या तो एनकाउंटर में हलाक कर दिया या फिर धर दबोचा। लेकिन एक सच ये भी है कि लगातार हो रहे ये छोटे बड़े हमले राज्य की शांति और स्थिरता के लिए खतरा तो हैं ही। उम्मीद है कि हमारे सिक्योरिटी फोर्सेज और इंटेलिजेंस जो एजेंसीज हैं वो इन हमलों को रोकने के लिए और ज्यादा जोर लगाएंगी। एक और बात है कि अब भारत इस हमले का जवाब कैसे देता है, ये देखने वाली बात है। रियासी में हुआ यह हमला एक बड़ा हमला था। इसमें 10 लोगों की जान चली गई है। एक बच्चे की तस्वीर देखी मैंने, अब क्या बताऊं। हमले की टाइमिंग को लेकर भी बात की जा रही है, क्योंकि ये नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने की शपथ लेने के ठीक एक घंटे पहले अंजाम दिया गया है। तो क्या ये मोदी सरकार को आतंकवादियों की चुनौती है? तो अब भारत की बारी है इन आतंकवादियों को मुंहतोड़ जवाब देने की, और पूरी उम्मीद है कि हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारे सिक्योरिटी एजेंसीज, डिफेंस फोर्सेस पाकिस्तान के पाले इन सांपों को उनके बिलों से निकाल निकाल कर जरूर मारेगी। और हां, पाकिस्तान खुद भी इस हमले का रिएक्शन झेलने के लिए तैयार रहे, क्योंकि वो भले ही अपने कब्जे वाले कश्मीर में लॉन्च पैड बनाकर आतंकवादियों को भारत भेज रहा है, लेकिन अब हम सब जानते हैं कि इससे वो भारत के जवाबी हमले से बच नहीं पाएगा। तो अगर पाकिस्तान फिर से भारत के सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक जैसी कार्रवाई झेलना चाहता है तो वही सही, और अगर युद्ध झेलना चाहता है तो युद्ध भी सही।
मुझे लगता है कि हर हिंदुस्तानी इसके लिए तैयार है। दोस्तों, कमेंट में ज़रूर बताइए कि क्या किया जाए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर कीजिए और जिन दोस्तों ने अभी तक Defence Detective को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया आपसे अनुरोध है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए गए हर वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाए। जल्द मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।